पुलिस की नौक्री और उसमें भी दरोगा की पत के रुत्बे का क्या कहना बिहार की करीब 6 लाख युवाओं ने पिछले साल दिसंबर महीने में दरोगा भरती के लिए प्रारमबिक परिक्षवा दी थी इनमें से केवल 47,900 ही बास कर पाए हैं और आपको ये जानकर ताजुब होगा कि जिस परिक्षवा में करीब 5,5 लाख युवा फेल हो गए उसमें बेगुस राय के एक गाउं की तीन सगी बहनों ने एक साथ कामियावी हासल कर सभी को चौका दिया है एक और दिल्चस्प बात यह है कि तीनों बहनें पहले से ही सरकारी नौकरी में है तीनों पहले से ही पुलिस की नौकरी कर रही है इन तीनों बहनों के एक साथ परिक्षवा पास करने से पूरे गाउं में खुशी का माहूल है तीनों लड़कियां बखडी के सलोना गाउं की रहने वाली है तीनों का ही बच्पन गरीवी में बीता इनके पिता निम्न वर्गिय किसान है गरीवी के कारणा तीनों की परवरिश ग्रामिन परिवेश में ही हुई गाउं की ही स्कूल में तीनों ने सिक्षा हासल की बावजुद तीनों ने काम्याबी हासल कर ना अपने परिवार का नाम रोशन किया है बलकि जिले में भी ये परिवार चर्शा का विश्य बन गया है इनके पिता का नाम फुलेना दास है मा ग्रहनी है, फुलेना की पाँच संताने है, जिनमें चार बेटियां और एक बेटा है, बरे बेटी जोती, दूसरी सोनी और तीसरी मुनी ने दारोगा की प्रारंबिक परिक्ष्वा पास की है, जोती और उनकी दोनों बहने फलाल, बिहार पुलस सेवा में काररत है, जोती म अपना कोई मुकाम हसिल की आवा रहता है, तो बात ही अलग है, और अपने पेर पे खाराना चाहिए, और अपने माँ और जो मितलब पैरेंट्स है, उनलों को भी यह कहना चाहूंगी, कि वो अपने बेटी को आगे पढ़ाय लिखाया, आत्मी उहर बनाए खुद, अपने स सुच के हिसाब मझेल पर आजा सकता है, जब मझेल करास्ता में रहता है, तो बहुत तरह का केठ़नाई सादमी सिब्खेे बहुतत आना देता है, जो इसे अदमी को खुद भरोसा रखना चाहिए और त्यारी करना चाहिए अपने पेर पर खराओ जाए तक बात ही अलगा जी बिल्कुल मैं हर माबाप को कहाना चाहूंगी कि खासकर अपनी बेटी पर इतना ध्यान दे और इतना मेहनत करवाया कि वह खुद अपने पेर पर खराओ ज मेहनत करके हर चीज को यह करके मंजिल पाने का अगर मन में तमन्ना हो तो जरूर पूरा हो हमको लग रहा था कि आगे कुछ मंजिल पाने के लिए हूं बहुत मेहनत काफी मेहनत कर रही और अगल बगल के कि क्या उमर होगी अब की बच्ची की साधी अभी नहीं हुआ ना बड़ी वाली बड़ी वाली कि नहीं हुआ अब दो की अभी नहीं हुआ तो क्या होगा उमर वोगा एग की 25 होगा 24 और 20 लंबसम एभरेज मतलब 24-20 हुआ तो क्या कभी आपने सोचा कि परहाई जो है यही तक बंद करवा के और शादी कर दें अपना घर बसा लेगी आपके मन में ऐसा कभी आया ख्याल कभी नहीं आया था है जितने जल्दी हो कि अपना कुछ मुकाम हासिल कर लें पड़ लिकी घर criar की है कि तो भेर की बेटियों को बताईये किस तरीके से पढ़ाई करके मनजिल पाने का एक्छा हो अगर लगन सकती हो तो मंजिल पाया जा सकता है वह को तो बड़ी खुशी की बात है आगे की और हमारी बच्ची बढ़ते जाए आपका बैक्गरांड कुछ अपने बारे में बताई आपका बैक्गरांड मैं छोटा मुटा किसान हूं हमको पत